तो जय हिंद, वंदे मातरम। यहाँ पर हम बात करेंगे इलाहाबाद हाई कोर्ट ग्रुप डी की फाइनल कट ऑफ क्या होगी, इसके इसके बारे में आपको बताएंगे। General, OBC, SC, ST, female और पीएच कैंडिडेट जो होते हैं उनके सबके बारे में हम बताएंगे। लेकिन इससे पहले आपको काम ये करना है कि अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबाइए। दोस्तों हम बात करते हैं कट ऑफ की। पहले कुछ बात कर लेते हैं कि आपको पता होगा पहले इसका प्री हुआ था, एक पेपर हुआ था, उसके बाद रिजल्ट आ गया था। उसके बाद जो मेंस हुआ है, मेंस में कट ऑफ क्या जाने वाली, उस पर हम बात करने वाले हैं। दोस्तों पेपर का लेवल जो देखकर ऐसा लग रहा है कि पेपर इतना आसान नहीं था और उसके हिसाब से हम आपको कट ऑफ बताने वाले हैं। कुल मिलाकर आपको हम बता दें कि जनरल की कट ऑफ जिस इसमें कितनी जाने वाली, इतने अंक आपके अगर आ रहे हैं तो आप सेलेक्टेड अपने आप को मान के चलिए। जनरल की बात कर रहे हैं कि जनरल जनरल में अगर आपके 80 के आसपास बन रहे हैं, 80 यानी कि 80 के आसपास मार्क बन रहे हैं तो आप अपने आप को सेफ जोन में मान के चलिए। प्लस माइनस एक हो सकता है, लेकिन 80 नंबर आपके अगर बन रहे हैं तो आप अपने आप को सेव मान के चलिए। और फिर बात करते हैं ओबीसी की। ओबीसी की मेरिट जनरल की मेरिट के आसपास ही रहने वाली है, यानी कि 80 के आसपास, 80 के एक कम हो सकता है, एक ज़्यादा भी हो सकता है। कभी-कभी ऐसा देखा गया है कि ओबीसी की ज़्यादा चली जाती है दोस्तों। इसके बाद हम बात कर लेते हैं एससी की। एससी में यहाँ पर हम आपको बता दें कि एक फैक्ट काम करेगा, एससी में थोड़ा सा फ़ायदा मिल सकता है इन लोगों को और 75 या 74 के आसपास इनकी मेरिट जाने वाली है दोस्तों। और इसके बाद बात कर लेते हैं एसटी की। एस टी में ज़्यादा लोग मिलते नहीं हैं, लेकिन वैसे भी यहाँ पर भी कम से कम आपके जो मार्क होने चाहिए 70 के आसपास होने चाहिए, तब आपका फाइनल सिलेक्शन हो सकता है दोस्तों। इस, इसके बाद फीमेल की कट ऑफ इन सब के समान, अगर आप जनरल से हैं, ओबीसी हैं, एससी हैं, एसटी हैं, तो इनके समान ही फीमेल की कट ऑफ जाने वाली है। पीएच में बात कर रहे हैं तो पीएच की यहाँ पर तीन कैटेगरी होती हैं और अगर एक कैटेगरी बनती है तो आपका यहाँ पर seventy three, seventy three plus minus one हो सकता है दोस्तों। और यहाँ पर इतनी कट ऑफ अनुमानित है आपको। यहाँ पर बहुत, बहुत सारे कमेंट आ रहे थे कि आप कमेंट, अ, कट ऑफ पर एक वीडियो बनाइए, दो हमने अनुमान लगाया है कि इतनी कट ऑफ जा सकती है। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर जरूर करना। जय हिंद, जय भारत।